अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Tarab Khan vlogs. I hope मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और मैं बहुत अच्छी तरह जानती हूँ कि मेरी जो यूट्यूब फैमिली है वो बहुत बेसब्री से वेट कर रही थी कि मैं कब रमज़ान का dietplan दूँगी। थोड़ा सा लेट इसलिए हो गई हूँ क्योंकि जो मेरी डाइटिशियन है वो आउट ऑफ कंट्री थी, बस इसीलिए सारी चीज़ें थोड़ा सा लेट हो गई। I know आप लोग जानना चाहते हैं कि इससे पहले जो मैंने dietplan दिया था जिसे फॉलो करके हम एक महीने में टेन के जी लूज़ कर सकते थे, वो डाइट फॉलो करके मेरा ख़ुद का वेट कितना रिड्यूस हुआ, तो मैंने एक महीने में सेवन के जी लूज़ किया है, बट मेरे इंचेस बहुत ज़्यादा लूज़ हुए हैं। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, ये जो सूट मैंने पहना हुआ है ना, ये मुझे बिल्कुल फिट था और अब मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये देखें, ये शर्ट मुझे इतनी लूज़ हो गई है ना कि अब ये बिल्कुल बेढंगी सी लगती है पहने हुए। इसको मुझे प्रॉपर अब टाइट करना पड़ेगा तो ही ये किसी फिटिंग में आएगी। इंचेस अल्लाह का शुक्र है बहुत ज़्यादा कम हो गए हैं, बट ओवरऑल वेट मैंने सेवन के जी लूज़ किया है। अब चलते हैं अपने रमज़ान के dietplan की तरफ। ये प्लान बनवाने से पहले मैंने अपनी डाइटिशियन से स्पेशली ये रिक्वेस्ट की थी कि आपने मुझे रमज़ान के लिए ऐसा dietplan देना है जो मुझे बनाना आसान हो, मुझे फॉलो करना आसान हो, मुझे सुस्ती ना हो, मुझे चक्कर ना आए और साथ के साथ मेरा आठ से दस के जी लाजमी लूज़ हो। तो ये dietplan मेरी इन सारी रिक्वेस्ट्स को मद्देनज़र रखकर बनाया गया है। अच्छा, सबसे पहले हम चलते हैं जी सहरी की तरफ। सहरी में हमने लेनी है रोटी। रोटी हमने कितनी लेनी है, अगर आपके पास वेट मशीन है, जैसे कि मेरे पास है वेट मशीन, तो मैं उसके ऊपर अपने पेड़े का वेट कर लेती हूँ। पैंतीस ग्राम की रोटी आपने लेनी है। अगर आपके पास वेट मशीन नहीं है तो बस ऐसे समझ लें जैसे एक सीडी होती है ना, सीडी साइज़ की रोटी आपने लेनी है। उसी के हिसाब से बिल्कुल छोटा सा पेड़ा ले लें, जैसे मैंने यहाँ पर छोटा सा पेड़ा लिया है, उसको घड़ लें और उसकी सीडी साइज़ की रोटी बना लें। अच्छा, एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता दूँ जो मुझे मेरी डाइटिशियन ने भी बताई थी कि देखें, हर किसी का जो मेटाबॉलिज्म होता है ना वो अलग तरीके से काम करता है। किसी का स्लो होता है, किसी का बहुत स्लो होता है, किसी का बहुत एक्टिव होता है। मेरा जो मेटाबॉलिज्म है वो बहुत ज़्यादा स्लो है। एक तो मैं हाइपोथायराइड हूँ, जो भी हाइपोथायराइड होते हैं उनका मेटाबॉलिज्म बहुत स्लो काम करता है। जिनका मेटाबॉलिज्म स्लो होता है उनको वेट लॉस करने में डबल मेहनत करनी पड़ती है। तो dietplan तो आ, इसी तरह से डिज़ाइन किया गया है कि आठ से दस के जी लूज़ हो सके, बट साथ में आ, मुझे थोड़ी सी डबल मेहनत करनी पड़ेगी। आप लोगों ने इसके साथ थर्टी मिनट्स की वॉक लाजमी करनी है, इस dietplan के साथ हर हाल में करनी है। विदाउट वॉक फिर मुश्किल हो जाएगा आठ से दस के जी लूज़ करना। मैं आधे घंटे की बजाय पूरे एक घंटे की वॉक करूँगी। जैसे मैंने आपको बताया मैं हाइपोथायराइड हूँ तो मुझे ज़रा वेट लूज़ करने में डबल मेहनत करनी पड़ती है। सीडी साइज़ रोटी के साथ हमने लेना है एक अंडे का ऑमलेट। ऑमलेट कैसे बनाना है सभी को आता होगा, बट जो मुझे प्रॉपर एक तरीका मेरी डाइटिशियन ने बताया वो मैं आपको बता देती हूँ। थोड़ा सा पानी लेना है, उसके अंदर थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी मिर्चें ऐड करनी है।
इस पूरे dietplan में ना नमक जितना हो सके आपने कम इस्तेमाल करना है। कुछ लोग काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं ना नमक। नमक से क्या होता है कि वाटर रिटेंशन होती है जो कि नहीं होनी चाहिए, ठीक है। वेट लूज़ करने में फिर थोड़ा सा मसला हो जाता है, तो इसलिए नमक आपने कम यूज़ करना है। जितना आप यूज़ कर रहे हैं उससे भी थोड़ा सा कम कर दें। हाफ़ टेबल स्पून मैंने ऑयल लिया है, नॉन स्टिक पैन में मैंने ऑयल डाल लिया है।
फ़ायज़ा तरफ से पूछ कर आओ, नाश्ता करना।
साथ में मैंने थोड़ी सी प्याज, थोड़ी सी हरी मिर्च डालकर इसको सौते किया है। साथ के साथ मैं इसमें डाल दूंगी शिमला मिर्च और गाजर।
आ जाओ
आ, मैंने आप लोगों को अपनी रमज़ान की तैयारियों में दिखाया ही था कि शिमला मिर्च और गाजर मैं काट कर और फ्रीज़ करके रख देती हूँ।
एक काम करो, तवा वहाँ रख लूँ।
इन मौक़ों पर फिर ये फ्रीज़ की हुई सब्ज़ियाँ बड़ी काम आती हैं। खैर, जब मैंने सब्ज़ियों को सौते कर लिया तो अब मैंने इसमें डाल दिया है एक अंडा जो मैंने पहले से बीट करके रख लिया था। ये रहा मेरा अंडा, बस अब इसको पकने देंगे और ये बहुत ही मज़ेदार सा अंडा बन जाता है, बहुत फुल फिलिंग होता है क्योंकि इसके अंदर वेजिटेबल्स भी चली गई होती हैं। और इसमें अगर आप शिमला मिर्च और गाजर थोड़ी सी ज़्यादा भी डाल देंगे ना तब भी कोई इसका नुकसान नहीं है। अच्छा, सब्जियां हम क्यों यूज़ करते हैं कि जब भी हम किसी dietplan की तरफ जाते हैं ना तो हमें फ़ाइबर ज़्यादा मिकदार में लेना होता है। और फ़ाइबर हमें कहाँ से मिलेगा, या सब्जियों से मिलेगा या फ्रूट से मिलेगा, तो फ़ाइबर हमें ज़्यादा लेना होता है ताकि फिर हमें कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम ना हो। ऑमलेट बनाने के बाद एक अदद शामी कबाब भी फ्राई कर लें। अगर तो घर के बने हुए हैं तो सिर्फ हाफ़ टेबल स्पून में आपने शामी कबाब को फ्राई करना है। और अगर आप डब्बे वाले शामी कबाब ले रहे हैं तो बिल्कुल भी ऑयल ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि नॉन स्टिक पैन में जब आप जो डब्बे वाले शामी कबाब होते हैं उनको रखते हैं तो वो ख़ुद ही से डीफ्रॉस्ट हो जाते हैं और उन्हें उनमें ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं होती। एक शामी कबाब के बाद अब आपने लेना है चार चम्मच दही। ये आपने योगर्ट नहीं लेना, स्वीट योगर्ट जो होता है वो नहीं लेना, ये आपने दही लेना है, ठीक है। चार चम्मच दही में आपने शामिल कर दे, देने हैं सिर्फ दो चुटकी चाट मसाला, कोई नमक, कोई मिर्च, कोई ज़ीरा, कुछ नहीं डालना, सिर्फ दो चुटकी चाट मसाला। साथ में हमने लेना है एक कप चाय, और चाय में दूध कम डालना है, बालाई वाला दूध नहीं डालना। कुछ लोग दूध पत्ती पीते हैं तो दूध पत्ती तो बिल्कुल भी नहीं पीनी। चाय में चीनी, स्टीविया या किसी भी किस्म का मीठा ऐड नहीं करना। ये हो गई हमारी पूरी सहरी, जिसमें एक सीडी साइज़ रोटी, एक अंडे का ऑमलेट, एक छोटा शामी कबाब, चार चम्मच दही और एक चाय का कप विदाउट शुगर। ये है हमारी सहरी। और पानी आप जितना मर्ज़ी चाहें ले सकते हैं। मैं आती हूँ अफ्तार की तरफ। अफ्तार में मेरी डाइटिशियन ने मुझे दो ऑप्शंस दिए हैं, वही मैं आपको बता रही हूँ। और ऑप्शंस क्या हैं कि एक दिन खानी है जी चना चाट और एक दिन लेनी है फ्रूट चाट। चना चाट और फ्रूट चाट डेली दोनों नहीं लेनी, मैं बड़ा क्लियर कट बता रही हूँ, आप लोग इस बात को नोट कर लें। अच्छा, एक दफ़ा मेरी एक सब्सक्राइबर ने पूछा था कि आप चने जो फ्रीज़ करके रख देती हैं तो फिर आप डेली चाट बनाते हुए किस तरह यूज़ करती हैं।
तो डेली मेरी जितनी रिक्वायरमेंट होती है ना चाट के लिए, उतना ही चने मैं निकालती हूँ और बस पानी में डालकर सिर्फ एक जोश देती हूँ, बस फिर उतार लेती हूँ, किसी भी स्ट्रेनर में डाल देती हूँ। यहाँ पर अब मैं आपको चना चाट बनाना बता रही हूँ। इसमें आपने डालनी है थोड़ी सी प्याज, थोड़ी सी हरी मिर्च, साथ में थोड़ा सा हरा धनिया, आधा लीमू स्क्वीज़ कर लें इसमें, पूरा लीमू नहीं डालना, सिर्फ आधा लीमू डालना है क्योंकि चनों की क्वांटिटी थोड़ी है। और छोटा जो चाय वाला चम्मच होता है ना, उस चाय वाले चम्मच का भी हाफ बारबेक्यू सॉस ये आपने इसमें ऐड कर लेनी है। अगर आपके पास बारबेक्यू सॉस नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसमें एक चम्मच इमली की चटनी भी ऐड कर सकते हैं, बट शर्त यह है कि इमली की चटनी में किसी भी किस्म की चीनी या गुड़ शामिल ना किया गया हो। और अगर इमली की चटनी भी आपने नहीं डालनी तो कोई बात नहीं, इसमें खाली चाट मसाला, लाल मिर्च, नमक ऐड करें, ऊपर से एक पूरा लीमू स्क्वीज़ कर लें तो उस तरह भी बहुत मज़े की चने की चाट बन जाती है। बस ये देखें, अब मैं आपको क्वांटिटी बता रही हूँ कि ये एक छोटा सा बोल था और ये बोल हमने चना चाट का लेना है डेली अफ्तार के वक्त। मैं क्या करूँगी, मैं एक दिन चना चाट लूँगी और एक दिन फ्रूट चाट लूँगी ताकि डेली एक एक ही चीज़ खा खा कर दिल घबरा ना जाए। तो ऑल्टरनेट डेज़ पर चना और फ्रूट चाट ये आप लोग ख़ुद इस तरह से कर लिया कीजिए। अच्छा, अब मैं आती हूँ फ्रूट चाट की तरफ। और फ्रूट चाट आपने किस तरह बनानी है, देखें डेली हर घर में फ्रूट चाट बनती है रमज़ान में, ठीक है। आपने करना यह है कि बस जब आप चाट के लिए फ्रूट काटती हैं ना, तो छोटा सा, सबसे छोटा वाला जो बोल है ना आपके घर में, बस वो ले लेना है और अपना वो सेपरेट कर लेना है। ना उसमें चीनी डालनी है, ना उसमें कोई और चीज़ ऐड करनी है। आपने अपनी चाट में क्या चीज़ें ऐड करनी है वो मैं अभी आपको बताती हूँ। देखें, वैसे तो उसूल ये होता है कि फ्रूट्स जब भी खाए जाते हैं ना, तो कभी भी उसके ऊपर कोई चाट मसाला, कोई नमक, इस तरह की कोई चीज़ नहीं डालनी चाहिए। उससे जितने भी विटामिन्स हैं वो वेस्ट हो जाते हैं। लेकिन हम क्योंकि इसी तरह खाने के आदी हैं, तो अगर तो आप फ्रूट का एक बोल बग़ैर किसी मसाले के, बग़ैर किसी चीज़ के खा सकते हैं तो उस तरह खा लें, नहीं तो फिर थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा चाट मसाला और हाफ लेमन स्क्वीज़ कर लें और ये आपने छोटा सा बोल चाट का खाना है। इस पर आपने कोई नमक नहीं डालना, कोई लाल मिर्च, कोई काली मिर्च, कुछ नहीं डालना। अच्छा जी, साथ में हमने लेनी है एक खजूर और यहाँ पर तमरे पंचगूर, पूरे पिछले रमज़ान में भी हमने ये खजूर इस्तेमाल की थी और अभी भी हम लोग यही लेकर आए हैं। अच्छी साफ़ सुथरी खजूर होती है और बाकी जो खजूरें होती हैं उनको पहले वॉश करना पड़ता है। ये साफ़ सुथरी धुली धुलाई खजूर होती है, इसलिए अब हम यही ले लेते हैं। सिर्फ एक खजूर आपने लेनी है। छः अदद आपने बादाम लेने हैं। ये देखें जी, ये हैं बादाम और बादाम के छः दाने गिन के आपने ले लेने हैं। अभी क्योंकि ये आ, मेरी थोड़ी सी तरतीब उलट पुलट हो रही है अफ्तार की, बट अभी मैं आपको सारी चीज़ें इकट्ठी रख के ना और एक सीक्वेंस में बताती हूँ। ये देखें जी, ये हमारे छः दाने आ गए बादाम के, एक खजूर और साथ में पानी। कोई शरबत, कोई सॉफ्ट ड्रिंक, कोई सिकंजबीन, कुछ नहीं आपने लेना, सिर्फ सादा पानी लेना है, जितना मर्ज़ी लेने। अब ये हमारी फुल अफ्तार बन गई है।
या तो ले लें फ्रूट चाट या तो ले लें फिर चना चाट। साथ में डेली छः दाने बादाम के, एक खजूर और पानी। बस ये हमारा अफ्तार होगा। अफ्तार के बाद जिन लोगों को चाय पीने की क्रेविंग होती है वो आराम से अपनी चाय ले सकते हैं, बट चाय का यही है कि एक तो चाय में दूध बहुत कम डालना है, मलाई वाला दूध नहीं डालना और किसी किस्म का कोई भी मीठा चाय में ऐड नहीं करना। अफ्तार के बाद बारी आती है डिनर की। डिनर आपने ज़्यादा लेट नहीं करना, कोशिश करनी है कि बस आठ या मैक्सिमम साढ़े आठ बजे तक हर हाल में डिनर आपने कर लेना है। और डिनर में हमने बनाना है स्टेक, जो कि बनाना बहुत आसान है। इस तरह से चिकन ब्रेस्ट फिले आराम से मिल जाते हैं, चाहे तो मुर्गी वाले से ले लें, चाहे तो पैक्ड जो फ्रोज़न ब्रेस्ट फिलेज होते हैं वो मिलते हैं, वो ले लें, ठीक है। तो ये तो मैंने मुर्गी वाले से ब्रेस्ट फिले करवाए थे और एक ब्रेस्ट फिले मैंने ले लिया और उसको मैं हैमर की मदद से थोड़ा सा प्रेस कर रही हूँ। हैमर से प्रेस करने में ये फ़ायदा हो जाता है कि एक तो इसकी मैरिनेशन अच्छी हो जाती है और ये फ़ौरन से पहले ही गल जाता है, इसको गलने में इतना टाइम नहीं लगता। तो यहाँ पर हैमर से प्रेस मैंने अच्छी तरह कर लिया है। अच्छा, जो लोग ब्रेस्ट फिले नहीं ले सकते ना, तो वो आ, चार से पाँच जो नॉर्मल चिकन की बोटियाँ होती हैं वो भी ले सकते हैं। डाइटिंग को अपने लिए मुश्किल नहीं बनाना, आसान से आसान तर बनाना है, ठीक है। अगर ब्रेस्ट फिले आप नहीं ले सकते तो चार से पाँच चिकन की बोटियाँ आपने ले लेनी है। अच्छा, यहाँ पर अब मैं इसकी मैरिनेशन बना रही हूँ। मैंने थोड़ी सी दही ली है, साथ में मैंने डाला है थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा नेशनल का टिक्का मसाला और लहसुन अदरक का पेस्ट, ये इस तरह से इसमें डाल लें और बस अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद बस अपने ब्रेस्ट फिले को अच्छी तरह से मैरिनेट कर लें। वैसे ये बहुत ज़्यादा मज़े का बनेगा अगर आप इसको मैरिनेशन के लिए तीन से चार घंटे दे दें। इसका एक और तरीका ये भी है, मैं पता है क्या करती हूँ, मैंने ये अब जैसे ब्रेस्ट फिलेज लिए हैं ना, तो मैं सारे ब्रेस्ट फिलेज को तकरीबन दस दिन के ब्रेस्ट फिलेज को मैं मैरिनेट करके और ट्रे में पहले अलग अलग रख के मैं इसको फ्रीज़र में रख दूँगी। जब ये हार्ड हो जाएंगे तो एक ज़िप लॉक बैग में पैक करके मैं रख दूँगी। डेली एक फिले निकाला और बना लिया। इस तरह डेली डेली मैरिनेशन नहीं करनी पड़ेगी। अच्छा, फिर हमने ले लेना है जी ग्रिल पैन। अब मेरी बहनों ने परेशान नहीं होना कि हमारे पास तो ग्रिल पैन है ही नहीं, कोई बात नहीं, वॉक तो है, कढ़ाई तो है ना। कढ़ाई लें, उसमें रख दें अपना चिकन की बोटियाँ या फिर ब्रेस्ट फिले इस तरह से और बस उसको ढक दें। जब तक ये गल नहीं जाता आपने इसको पकने देना है। जो फ्लेम है वो आपने बिल्कुल लाइट रखना है, नहीं तो फिर ये लग जाएगा, जलने लग जाएगा। अच्छा, अब इस मरहले पर मैं ज़रा चेक कर रही हूँ कि ये गल गया है या नहीं, तो ये बिल्कुल अच्छी तरह से गल चुका है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी वेजेस, जिसमें मैंने डाले हैं थोड़े से कॉर्न्स, थोड़े से मटर और थोड़ी सी शिमला मिर्चें और गाजर।
यहाँ पर वही मैं आपको बात बता रही हूँ कि क्योंकि हम डाइट पर हैं तो हमने फ़ाइबर लाजमी लेना है, इसीलिए ये मैंने थोड़ी सी वेजीज़ ऐड की हैं। वेजेस आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है, कोई परेशान नहीं होना आपने। बस कॉर्न्स आपने ज़्यादा यूज़ नहीं करने, कॉर्न्स आपने हार्डली एक चम्मच लेना है, बस सब्जियां आप ज़्यादा डाल सकते हैं। यहाँ पर मेरा जो चिकन स्टेक है वो बन के हो गया है तैयार। एक और चीज़ हम कर सकते हैं कि इसके ऊपर हम थोड़ी सी बारबेक्यू सॉस डाल सकते हैं, केचप यूज़ नहीं करनी, बारबेक्यू सॉस लेनी है और वो भी बहुत थोड़ी, ये देखें जिस तरह मैंने डाली हुई है। और ये बस अब हमारा तैयार है। ये हो गया जी हमारा डिनर। और डिनर करने के बाद सबसे लास्ट में हमने क्या करना है, जैसे ही हमने डिनर किया और साथ ही हमने लेनी लेनी है ग्रीन टी। ग्रीन टी हमने लाजमी लेनी है, किसी भी ब्रांड की ले लें ग्रीन टी। और ग्रीन टी लेने के बाद बस अब ये हमारा खाना पीना क्लोज़ हो जाएगा और इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट डे की सहरी उसी तरह से बनेगी जिस तरह से मैंने आपको बनानी सिखाई है। तो ये है जी टोटल dietplan Ramadan का और इंशाल्लाह इंशाल्लाह पहली रमज़ान से हम सब इसको फॉलो करेंगे और एंड में ईद के बाद फिर मैं आपको अपने रिज़ल्ट्स बताऊंगी कि मैंने कितना लूज़ किया है। तो बस आप लोग अपनी तैयारियां करें, होपफुली मंडे से ही पहला रोज़ा होगा। बाकी आप लोगों ने जो भी सामान वगैरह ख़रीदना है अकॉर्डिंग टू dietplan वो आप ख़रीद सकते हैं और इस dietplan को फॉलो करें। फिर मिलकर इंशाल्लाह ईद के बाद एक दूसरे के साथ अपने इस वेट लॉस जर्नी को शेयर करेंगे। बस ये था मेरा आज का व्लॉग। अगर आप लोगों को अच्छा लगा है तो लाइक करें। अगर आज आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इंस्टाग्राम हैंडल है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ मुझे फॉलो कर लें। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।